गुड मॉर्निंग बच्चों, यूकेजी की कक्षा में आपका स्वागत है। बच्चों, आज मैं एक नया chapter in the city page number 48 इससे मैं कुछ वर्ड मीनिंग लेकर आई हूँ। पहले आप वर्ड मीनिंग समझो, उसके बाद नेक्स्ट क्लास में आपको इस चैप्टर को मैं पढ़ाऊँगी। चलो बच्चों, वर्ड मीनिंग हम याद करें और पढ़ना भी सीखें। सबसे पहले यहाँ पर C I T Y city लिखा हुआ है। देखो बच्चों, यहाँ पर क्या लिखा है? C I T Y city. City का मतलब क्या होता है? शहर। सेकंड है a lot of, A L O T lot, O F of, a lot of. A lot of का मतलब क्या होता है? बहुत सारा। अ लॉट ऑफ का मतलब बहुत सारा। तीसरा है, थर्ड में देखो क्या लिखा हुआ है, P I C T U R E picture. Picture का मतलब क्या होता है? पिक्चर का मतलब चित्र। चौथे में लिखा हुआ है M E N D I N G mending. Mending का मतलब मरम्मत करना। कोई टूटा फूटा चीज है उसका मरम्मत को हम क्या कहते हैं? मेंडिंग। आपने तो पोयम भी पढ़ा है ना, cobbler cobbler mend my shoes. Mend का मतलब मरम्मत करना। स्पेलिंग है M E N D I N G mending. Next N E W S news P A P E R paper. N E W S P A P R news paper. News paper का मतलब अखबार, समाचार पत्र। Next W H double E L wheel. Wheel का मतलब क्या होता है बच्चों? व्हील का मतलब पहिया। मोटर गाड़ी में देखियो ना, लगता है, लगा रहता है उसमें। Next M A K I N G making. Making का मतलब बनाना। Next T A L K I N G talking. Talking means बात कर रहे हैं। Next asleep, A S L double E P asleep. Asleep का मतलब सोते हुए। बच्चों, जितना भी वर्ड मीनिंग यहाँ दिया गया है इसमें से बहुत सारा आपको देखो यहाँ पर पिक माने आपके बुक में जो पिक्चर बना हुआ है उस पिक्चर से ढूंढ कर समझने का भी कोशिश करना। जैसे अस्लीप दिया हुआ है उसका क्या अर्थ होता है, या फिर मेंडिंग। बच्चों, बहुत सारा वर्ड मीनिंग पिक्चर से रिलेटेड है। आप पेज नंबर 48 का जब लेसन लर्न करोगे तो ये सारा वर्ड मीनिंग उससे रिलेट करके देखना, तो आपको याद करने में आसानी होगी। Thank you.